हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. मैं हूं सना और आज मैं आपके साथ shimla mirch aur aloo ki sabji की रेसिपी शेयर कर रही हूं। ये सब्ज़ी बहुत ही हेल्दी होती है, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। आलू और shimla mirch ki sabji बनाने के लिए सबसे पहले मैंने प्रेशर कुकर में एक सर्विंग स्पून ऑयल गरम कर लिया है। इसमें मैंने तीन लौंग, एक दालचीनी का टुकड़ा और एक छोटी चम्मच जीरा ऐड कर रही हूँ। इन सबको थोड़ा सा पकने देंगे, चटकने देंगे। इसके बाद हम इसमें एक बड़े साइज़ का प्याज का पेस्ट बना करके वो ऐड कर लेंगे मिक्सी में। आप चाहें तो बारीक चॉप करके प्याज को ऐड कर सकते हैं। इसे दो तीन मिनट के लिए अच्छी तरीके से भून लेंगे। और जो ऑयल मैंने ऐड किया था ये पहले से गर्म किया हुआ ऑयल था, इसलिए मैंने इसमें जल्दी जल्दी सारे मसाले ऐड कर दिए थे। इसके बाद इसमें मैंने अदरक लहसुन की पेस्ट डाल दी है और इसे भी एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे। तो यहाँ पे देखिए अदरक लहसुन को भी हमने अच्छी तरीके से भून लिया है। अब मसाले ऐड करेंगे। मसालों में एक छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, दो छोटे चम्मच धनिया पाउडर, नमक टेस्ट के हिसाब से और हल्दी पाउडर वन फोर टी स्पून। नमक मैंने यहाँ पे आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा डाला है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लें। मसालों को भी भून लेंगे, थोड़ा सा पानी डाल के भूनेंगे जिससे ये अच्छे से इवनली कुक हो जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको भून लिया है। अब इसमें डाल देंगे हम दो टमाटर की पेस्ट। टमाटर को मिक्सी में चलाकर पेस्ट बना लेंगे और अब इस टमाटर की पेस्ट को भी मसालों के साथ अच्छी तरीके से भून लेंगे। टमाटर डालने के बाद इसको हम तीन से चार मिनट के लिए और भूनेंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे कसूरी मेथी एक छोटी चम्मच भर के और दो छोटे चम्मच के बराबर इसमें मैं दही ऐड कर रही हूँ। आप चाहे तो दही को स्किप कर सकते हैं, अगर आपको पसंद नहीं है तो आप दही स्किप कर दें, लेकिन अगर डालेंगे तो इसका टेस्ट जो है बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा और ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। तो यहाँ पे दही डाल के भी मैंने इसे एक से दो मिनट भून लिया है। अब इसको मैंने ढक करके पका लिया था। तो यहाँ पे देखिए दही डालने के बाद भी मसाले से ऑयल सेपरेट होने लगा है। अब इसमें हम आलू ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे दो बड़े साइज़ के आलू लिए थे, छील करके अच्छे से धो करके, और मैंने यहाँ पे छोटे छोटे टुकड़ों में काट करके आलू ऐड कर लिए हैं और इसको एक मिनट के लिए चलाते हुए भूनेंगे। इसके बाद इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल करके इसको पका लेंगे। तो आलू को पकने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है, तो आप आलू को पहले डाल करके भून लें और उसके बाद थोड़ा सा पानी डाल के इसको पका लें। तकरीबन तीन चार मिनट इसको पका लें, आधे हाफ कुक हो जाए हमारे आलू तब तक इसे पकाएं ढक करके। तो यहाँ पे ढक करके मैंने आलू को पका लिया दो से तीन मिनट के लिए। आप चाहें तो प्रेशर कुकर में एक साथ डाल करके विसल भी लगा सकते हैं, लेकिन उसमें फिर सब्जियां ओवर कुक हो जाती हैं। जो हमने shimla mirch डाला है वो बहुत ज़्यादा ओवर कुक हो जाएगी। तो बस दो तीन मिनट पकाने के बाद इसमें हमने shimla mirch ही ऐड कर दी है, इसको भी अच्छे से मिक्स कर लिया। और अब इसका ढक्कन बंद करके हम इसको तकरीबन तीन चार मिनट के लिए और पका लेंगे। तो यहाँ पर हमारे आलू भी अच्छे से कुक हो गए हैं और हमारी shimla mirch भी पक चुकी है और ग्रेवी भी हमारी अच्छी बन चुकी है। आप चाहें तो इसे और ग्रेवी वाला बना सकते हैं या फिर इसी तरीके से लटपटा सा से रख सकते हैं। तो मैंने इसे इसी तरीके का रखा है। तो ये देखिए सब्ज़ी हमारी बनके रेडी है। आप इसे पराठे के साथ, पूरी के साथ, रोटी के साथ और या फिर चावल के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही मज़े की सब्ज़ी बनती है इस तरीके से, आप ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। And thanks for watching this video.